Hello everyone, welcome to this channel. In this video we are going to read a moral story name is union is strength. Union का मतलब होता है एकता और strength का मतलब होता है शक्ति, यानी कि एकता में ही शक्ति होती है। तो चलिए पढ़ते हैं स्टोरी को और जानते हैं क्या है इसमें और क्या हम इससे सीखते हैं। A farmer had four sons. एक किसान था, उसके चार बेटे थे। They were always quarreling, और वो हमेशा लड़ते झगड़ते रहते थे। क्वारलिंग का मतलब होता है लड़ना झगड़ना। The farmer was growing very old, और जो किसान था वो बूढ़ा होता जा रहा था। He wanted to teach his sons a lesson, और वो चाहता था अपने बेटों को सीख देना, सबक सिखाना, ताकि वो आगे इस तरह से निकम्मे ना बने रहें और फ्यूचर में उनके लिए परेशानी ना खड़ी हो, कुछ कर सके अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। One day the farmer was sick, तो एक बार जो किसान था ना वो बहुत बीमार हो गया था। All his sons were there, सारे के सारे उसके बेटे थे उनके पास। He asked them to bring a bundle of sticks, और उसने कहा कि जाकर एक लकड़ियों का गट्ठर लेकर आओ अपने बेटों से। He said to his sons one by one to break the bundle, और फिर उसने क्या किया, अपने बेटों को एक एक करके बुलाया और कहा कि इस लकड़ियों के गट्ठर को एक साथ तोड़ो, एक एक करके। Son was none was able to do it, और उनमें से कोई भी उस लकड़ियों के गट्ठर को एक साथ आ, नहीं तोड़ पाया, है ना। सारी की सारी लकड़ियाँ जो थी जब बंडल में थी, इकट्ठी थी एक साथ, तो कोई भी बेटा उसको नहीं तोड़ पाया। Now he asked them to untie the bundle, और फिर उसने उनको बुलाया और कहा कि अब इस बंडल को खोल दो, अलग अलग कर दो। Now he asked them to break the sticks, और फिर उसने उन सबको एक एक करके बुला के बोला कि अब इन लकड़ियों को एक एक करके तोड़ो, single single. They could easily do so, और ऐसा उन्होंने बड़ी ही आसानी से कर दिया। एक एक लकड़ियाँ उठाई और उसको ईजिली तोड़ दिया, जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं। The farmer said when the sticks were together they were strong, और किसान ने फिर उनको समझाते हुए कहा कि ये जो लकड़ियाँ थी जब इकट्ठी थी गट्ठर में तो ये मजबूत थी, तुम इसको तोड़ नहीं पाए। You could not break them, है ना। When the sticks were separate you could easily break them, और जब तुमने इन लकड़ियों को अलग अलग कर दिया तो तुम इसको ईजिली तोड़ पाए, तुमने आसानी से इन्हें तोड़ दिया। Do you want to be strong, क्या तुम मजबूत बनना चाहते हो, ताकतवर बनना चाहते हो, और do you want to be weak, या फिर कमज़ोर बनना चाहते हो। All of them said we want to strong, और सबने कहा एक साथ मिलके कि नहीं, हम ताकतवर बनना चाहते हैं। The farmer said live together, कि अगर ताकतवर बनना चाहते हो तो इकट्ठे रहो, एक साथ मिल के रहो। Don't quarrel, लड़ाई झगड़ा मत करो। No one will be able to break you, और अगर तुम इकट्ठे रहोगे एक साथ मिलकर प्यार से तो कोई भी तुम्हें तोड़ नहीं पाएगा, तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। The sons said now we understand, और फिर बेटों को समझ आई बात और उन्होंने कहा कि हमें आपकी बात अब बिल्कुल समझ आ गई है। और फिर उन्होंने ये कसम खाई कि अब हम लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे और मिलजुल कर एक साथ रहेंगे, इसी तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे अच्छे से।
तो क्या शिक्षा मिलती है इससे? Union is strength. नैतिक शिक्षा ये मिलती है कि एक होकर हमें रहना चाहिए, एकता में ही शक्ति होती है। अगर हम अलग अलग होकर रहेंगे तो कोई भी हमारा फ़ायदा उठा सकता है और हमें नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन अगर हम इकट्ठे होकर रहेंगे एकता के साथ तो कोई भी इतनी जल्दी हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। ठीक है, तो that was the story. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको अच्छी लगी हो, समझ आई हुई स्टोरी तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें अगर नहीं किया है तो। And till then bye, take care, have a nice day.